बहुत समय पहले जंगल में पक्चियों का घर हुआ करता था पक्ची माँ अपने घर में चक्की पिश रही थी बक्ची भी नहीं थे तभी पक्ची पापा आते है और कहते है कि आज भी हमें कोई मकान नहीं मिला पारिस के बज़े से सारे मकान खतम हो गए है हम अब इसी घर में बुजारा करना होगा यह सुनका टूनी ने चक्की रख दिया और रोने लगी तभी वह उसका दोस्त आता है और उन्हें उपाई बताता है कि तुम लोग खोदी गटी कर लो बारिस के वज़े से कई लकडिया तूट गई है तुम उससे ठीक कर लो दुसरे दिन च्मिया मा जंगल से लकडिया ला रही होती है कि तभी लारे करती है क्या कर रही हो पक्षी मा ने कहा कि मैं घर ठीक करने के लिए लकडिया ले जा रही हूँ वह निकल पड़ती है घर के और चलते समय तभी उसे महा रास्ते में एक खाली घर मिला जहां कोई नहीं रहता था वह अंदर गई और उसे वह घर सुन्दर लगा देखकर पक्षी मा बहुत खुश और अपने परिवार के साथ रहने लगी बगल में तलाब बड़ीचा सब कुछ था